नमस्कार, आप सुन रहे हैं ये आडियो बुक, NSS IIT Bombay द्वारा प्रस्तत, चैनल वोईस फॉर पॉपिस पर जीवन परीचे, स्टी बंडर इस दुनिया में ऐसंबव कुछ भी नहीं, हम वो सब कुछ कर सकते हैं, जो हम सोच सकते हैं, और हम वो सब कुछ सोच सकते हैं, जो हमने आज तक नहीं सोचे हैं सब बातों को सच कर दिखाया है, इस्टी बंडर ने, जिनका जनम, 13 माई 1950 में, केल्विं जुटकिन्स और रूला माय आडवे के, सागिनाव, मिशिगन, वेस्यम इस्टी बंडर रूला माय आडवे, जुटकिन्स में हुआ था, और परिवार में प्रेदा हुए, सब बच् सब्सक्ति दोस्त पेदा हो गया था, कम उमर से इत्वार्द एंदर बचाना शुरू कर दिया, और बात में एक दोस्त के साथ खायं साज़ेदारी बनाई, 11 साल के उमर में पंडर में इसकार रूनी वाय था, इस समुटकिन्स के सहसंस्ता पर अन्ली बोईशिस से अपनी र और उन्हें लिटिन स्टीव वंडल नाम दिया गया, इस सो बास सट में उनका पहला गाना आई कॉल इट प्रिटी म्यूजिक बट अगले वर्स उनका एल्बम इस एल्बम में एक कर चिंदर ट्रिप्स सामिय था, दो एक बड़ी बिट बन गई, 1960 के दिशक के मद्य में वंडर कहीं हीट फिल्मों के साथ आई, जैसे तविद एक चाइल्ड सार्ट और तोइन इन दे विंड, 1968 और 1970 के बीच, कहीं हीट फिल्में थी, जिन में I was made to love her once in my life, और साइन डेट सामिल है, स्टीवी बंडर का दरियर, 1970 में बंडर ने अपनी पत्नी फायरा के साथ मिलकर काम किया, और साथ में उन्होंने अपने अगले एल्बम, वहर I am coming from में काम किया, अगले वर्ज रिलेज होने पर एल्बम एखमद्यम सफलता बन गई, मार्च 1972 में उनका एल्बम Music of My Mind रिलेज हुआ, एल्बम ने बंडर के क्लास्टिक काल की फुरहत जिन हिप किया, वर्ज तोकिंग बूप एल्बम भी अज़ारी किया, जिसमें अ विष्वास, और You are the sunshine of my life, जैसे विट फिलेज ही, बाद के वर्षों में नोने काई ब्लोगबस्टर अल्बम जैसे की, पर्वेशन, फुल्फिलनेश, फस्ट फिनाले, स्ट फिनाले, स्ट इन द लाइफ, और श्किंग अंडर जर्नित रूप कि साथ आई, ते से रेट ला बन गई, 1980 के दसके दोरां पर होटर थान जुलाई और इस्टी वंडर और इस्टी वंडर और इस्ट फिरियस जैसे एल्बमों की रिलीज के साथ अपने फ़र्षिदी के सरम पर पहुंच गए, 1984 में उन्होंने फिल्म दा भूममन रेड के लिए साउंट्रेक एल्बम रिकोर्ड किया, इसमें ओस्कर विजेता गीर आई जस्ट पॉल्फ पूस सां आई लव यू सामिर था, 1989 में उन्होंने उन्होंना एल्बम केरेक्टर ब्लीज किया, इसके बाद 1929 की फिल्म गंगल फिवर के लिए साउंट्रेक एल्बम बनाया गया, 1995 में उन्होंना एल्बम कन्वर्शेशन पीश ब्लीज हुए, इसमें All Your Love और Two More Robins Will Sing जैसी हिट फिल्में, 2016 में उन्होंने एनिमेटेड सिंगीत में की सिंग के लिए अमेरिकी गाएका एरियाना ग्रांडे के साथ एक साउंट्रेक डिकोर्ड की टीवी बंडर के पर्मुक कारिया, बंडर की पर्मुक करतियों में तेकल अंजिशास, Sir Duke, You Are The Sunshine Of My Life और I Just Calling Two सा I Love You सामिल है अपने लंबे और सांदा करियर में कहीं चार्टबस्टर एल्बमों का मिर्मान किया है, जिन में Inverviations Songs Of My Life और उर्डर इन जुलाई सामिल है, स्टीव बंडर के पुरसकार और कुपलब दिया, स्टीव बंडर ने अपने करियर में 25 डेमी अवर्ड जिते हैं, 1983 में उन्हें सोंग डाइटर्स All Of Fame में सामिल किया गया, 1984 में उन्हान पिल्ब The Woman Reds से आई जस्ट गोल्ड तुस्सा आई लव यू के लिए सर्वस रेष्ट गीत के लिए एक अकेडमी पुरसकार जीता, 1989 में रोकेंड ड्रोल ओफ फेम में सामिल किया गया, 1989 में उन्हें दुरुवे संगीत पुरसकार और केनेडी सेंटर ओनर से सम्मानित किया गया, 2002 में उन्हें सोंग राइटर्स All Of Fame में सामिल किया गया, और फेमी कहन Lifetime Achievement Award से सम्मानित किया गया, 2004 में उन्हें Billboard Century Award से सम्मानित किया गया, 2006 में पैम्टिस में राश्ट्रिय नागरिग अभिकार संग्राले से Lifetime Achievement Award टाप किया, इस्थी वज़ उन्हें मिस्टिकल वोक ओफ फेम में सामिल किया गया, 2009 में उन्हें सांती के सहिं प्राश्ट किये मेशेंजर का नाम दिया गया, 2012 में वे रेस्टिडेंशियल रेडल ओफ फिल्डम के साप करता बन गया, 2016 में डेट्राइट सहर की एक सड़क के इस्थी का नाम बदल गया, स्टीव अंडर एवेन्यू कर दिया गया, साथ में ये सहर की आनद चाबी भी बेंट की गया, 2000 में इस्टीव अंडर ने स्पाइट लेकी फिल्म वेंगो जल्ड के लिए दो सांट्रे गाने, मिस्रे प्रिस्टेंट पीपल और कुछ येर्स अगो से योगदान दिया, 2006 में इस्टीव अंडर के जीवन की प्रेयर ना, उनकी मा दुल्ला माय आर्डवे का निजम इस मई 2006 को गुआ, इस्टीव अंडर ने तब 2007 में अपने दोरे एव अंडर समर्ण आए, इन कॉंसर्ट के दोरे की वोषना की दस वर्सों में ये उनका पहलाकार एग्रम था, और वे कहते हैं वह कभी दुखों को मसूस करना चाहते हैं, ये चार और मोडते हैं और दस ने मनाते हैं, 2008 में स्टीव अंडर राश्ट्य पत्य लैन सामिल उते और उन्हें लगता है ति ओबामा अमीरिका में एक ख्यों माझे रास्ट्य पती हैं। स्टी वंडर ने ओबामा के बारे में कई प्रेश समलनों में बात की और अमेरिका को उनके लिए वोट क्यों देना चाहिए इसके बारे में बताया 2009 में स्टी वंडर को सांती के सेंप राष्टे मेसेंजर का नाम दिया गया 20 वबरी 2009 को च्टी वंडर को प्राग अबामा दोड़ा टी वंडर से सम्मानिक ओम संगीत एर्ष्विन पुरसकार मिला 2009 में तब से अच्छे दोस्तों में से एक माइकल जेक्शन की प्रेश्टी वंडर में सारक में भाव लिए और स्टेपल के केंदर में कि इवर प्रेम भी विडियो इन समर का परदर्शन किया स्टी वंडर आली में 2011 में ड्रेक ग्राग के एल्बम टेक केर पर हार्मोनिका बजाते हुए सुना जा सकता है स्टी वंडर के गीतों को दौन गिप्स, रेड होट जिली पेबर्स, बेरी जे, बिलीच और कहीं अन्य कलाकारों द्वारा रमोना किया गया है जो स्टी वी की संगीत बर्तिवा से रेडित थे, स्टी वंडर को ऐसा संगीत में रुपकार व्यक्ति के रूप में दाना जाता है और संगीत में विवादों को संबोद्र करने वाले एक ये स्वारत जो पुछ समें बहुत कम कलाकारों ने किया थे स्टीव अंडर्यू ने सिंगी तोर रोपकर उडारता के मांद्यम से राखो लोगों के इनको बाहर उमीद है ये सुनके आपको मज़ा आया और दिल्चस्प आडियो बुक सुनने के लिए इस चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए